बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी कुछ ऐसे भाषा का प्रयोग कर दिया है कि पूरी मानिए तो पूरी की पूरी बिहार में जो है राजनीति में भूचाल आ चुका है।
को मालूम था कि वो करेगा ठीक है, लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो। और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ।
और कोई भी ऐसा नेता नहीं है जो विपक्ष का नेता हो और नीतीश कुमार को पागल, सनकी और गजेड़ी नहीं कह रहा है। अब ये बात ऐसे ही नहीं है, बिहार विधानसभा के अंदर नीतीश कुमार जी महिलाओं को लेकर के, जनसंख्या को लेकर के लोगों को जो है बता रहे थे और वहाँ पे पत्रकार भी थे मौजूद, उन पत्रकारों को भी कह रहे थे कि आप लोग समझ लीजिए कि हमने बिहार के अंदर जो जनसंख्या लोग कह रहे हैं ना कि हमारी जनसंख्या को कम करके दिखाया गया है, हमारी जाति को कम करके दिखाया गया है, हमने उनके अंदर शिक्षा की क्रांति लाई है, उस महिला के अंदर शिक्षा की क्रांति लाई है, तभी जाए जो है इसको लेकर के संभव हो पाया है। लेकिन बोलते ही बोलते नीतीश कुमार जी कुछ ऐसा बात बोल गए जिसको लेकर के जो है किसी ने सोचा नहीं था। नीतीश कुमार जी कह रहे थे कि जब कोई शादी होती है और जब लड़का आता है और जब रात में घर में जाता है तो घर में जाने के बाद वो तो करता है तो करते करते उसी में हो जाता है। अब वो कह रहे थे कि करते करते वो प्रोटेक्शन यूज नहीं करता है, वो बात जो कह रहे थे उस बात को सही से पेश नहीं कर पाए और कुछ ऐसा अश्लील बात बोल दिए जिसको लेकर के सदन के बाहर बैठी महिला, या तो यूँ कहे कि बिहार की महिला बहुत सारे ऐसे महिला संगठन से जुड़ी हुई थी या महिला नेता जो थी वो वहीं पे बैठ बैठ कर रोने लगी कि जो इंजीनियर जिसको हम समझते थे कि नीतीश कुमार जी इंजीनियर हैं और उनका दिमाग जो है एकदम सटीक काम करता है, अब नीतीश कुमार जी से ऐसे कैसे भूल हो गई जो कहते हैं कि हमने महिलाओं को आगे बढ़ाया है। यहाँ तो नीतीश कुमार जी सदन के अंदर बैठकर, बिहार विधानसभा के अंदर बैठकर ऐसी महिलाओं की घोर बेइज्जती कर दिए जिसकी हमको उम्मीद नहीं थी। उसके बाद हर जगह यह चर्चा होती है और नीतीश कुमार को घेरा जाता है और बताया जाता है कि नीतीश कुमार अब पगला गया है, अब नीतीश कुमार से बिहार संभलने वाला नहीं है, अब क्या बोल देंगे नीतीश कुमार जी जिसको लेकर के किसी को कोई उम्मीद नहीं है। अब लोग तो इस्तीफे की मांग भी कर देते हैं कि नीतीश कुमार को अब नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि अब उनका मानसिक संतुलन जो है वो ख़राब हो गया है, कब वो किसको क्या बोल देंगे किसी को कुछ पता नहीं है। जब नीतीश कुमार जी चारों तरफ से घिर जाते हैं तब उनको लगता है कि अब हमको माफ़ी मांग लेने में ही भलाई है। और नीतीश कुमार जी फिर जो है बिहार विधानसभा के अंदर कहते हैं कि हमने जो शब्द बोला था उस शब्द को लेकर के हम उसकी खुद निंदा करते हैं और हम जिसको ठेस पहुंची है, यानी कि जो महिलाओं को ठेस पहुंची है उसको लेकर के भी हम माफ़ी मांगते हैं। हमारा उद्देश्य ये नहीं था कि हम किसी को ठेस पहुंचाएं, हम तो बस सेक्स एजुकेशन पे लोगों को जागरूक कर रहे थे कि हर समय लोग यही तो लोग हैं और यही तो जनता है जो कहती है कि नीतीश कुमार जी विकास कीजिए और नीतीश कुमार जी जनसंख्या को कंट्रोल कीजिए। और कंट्रोल करने का तरीका क्या है? जब सेक्स एजुकेशन जो है स्कूलों में पढ़ाया जाता है, कॉलेजों में पढ़ाया जाता है, तो खुल करके पढ़ाया जाता है कि महिलाओं को अगर शिक्षित कर देंगे और महिला अगर शिक्षित हो जाएगी तो उसको मालूम है कि हमको किस तरह से प्रोटेक्शन यूज़ करना है और किस तरह से जनसंख्या को कम करना है। क्योंकि इसको लेकर के जो है हर तरफ से लोग कह रहे हैं कि हमारी जनसंख्या कम है, हमारी जनसंख्या कम है। तो जैसा कि आप हर जगह सुनते होंगे और आपके दिमाग में भी ये बात को घूमते घूमता होगा ये बात कि भाई अगर लोग पढ़ लेंगे, जब शिक्षित हो जाएंगे तो कहेंगे कि भाई एक ही बच्चे हमारे लिए सही है, दो ही बच्चे हमारे लिए सही हैं। आप जब जाते होंगे गांव में, जब जा कर के घूमते होंगे और देखते होंगे तो जिसके घर के सामने जो देखेंगे कि घर में रहने का ज़मीन नहीं रहता है, छत के ऊपर जो है छत नहीं रहता है उनके सर के ऊपर, उनको देखेंगे तो दस दस बच्चे पैदा कर देते हैं। उसी बात को वो नीतीश कुमार जी समझा रहे थे, लेकिन बीजेपी के नेता या विपक्ष में बैठे हुए नेता उसके बात को जो है नीतीश कुमार के बात को बुरा मान जाते हैं कि ये अश्लील बात ऐसा कैसे कर दिया नीतीश कुमार जी, इसमें तो महिलाओं की बेइज्जती हो गई। अब बताइए, बहुत सारी ऐसी बात है जो बिहार के लोगों को, बिहार की जनता को इतनी आसानी से समझ में नहीं आता है। जिस भाषा में हमको लगता है कि जिस भाषा में बिहार की जनता समझना चाहती है उसी भाषा में माननीय नीतीश कुमार जी समझाने का कोशिश कर रहे थे और लोगों को ये बात बुरा लग गया। और बुरा भी लगता है, सही बात है कि बुरा लगता भी है, क्योंकि जिस तरह का भाषा का वो प्रयोग किए उस भाषा का हम भी समर्थन नहीं करते हैं। लेकिन हमको लगता है कहीं ना कहीं कि नीतीश कुमार जी बोले होंगे तो कहीं ना कहीं कुछ सोच के ही बोले होंगे कि अगर हम पर्दा में रहते हैं और पर्दा में रहते हैं तो बहुत सारे पर्दे के पीछे जो है कहानी चलती रहती है। जैसे भोजपुरी में जो है लोग कहते हैं कि अश्लीलता को मिटा दीजिए, ये भोजपुरी के जो गायक हैं वो ढोड़ी और चोली से ऊपर नहीं चढ़ते हैं, हमेशा चोली और घाघरे के पीछे ही आजू बाजू में ये मंडराते हुए फिरते हैं। कभी उसको जो है कांटी से खोद देते हैं, कभी उसके ऊपर चीनी मिल बैठा देते हैं, तो कभी उसमें चाय पिलाते हैं। लोग कहते हैं अश्लीलता को बिहार से भगाओ, और वही लोग जो है क्या करते हैं, वही लोग उस गाने को बार बार देखते हैं और उसी गाने पे मिलियंस और मिलियंस व्यू आते हैं और लोगों को लगता है कि भाई अब तो अश्लीलता बिहार से दूर हो जाएगी। सेम उसी तरह से ये भी कहानी है और इस कहानी में भी वही बात है कि लोग कहते हैं कि जनसंख्या को कम कर देना चाहिए, महिला को शिक्षित कर देना चाहिए और शिक्षित महिला होगी तो उसको समझ में आएगा कि हमको क्या करना है, कैसे करना है और पॉपुलेशन को कंट्रोल कैसे करना है। क्योंकि नरेंद्र मोदी भी कहते हैं कि जनसंख्या को कम जब जनसंख्या हो जाएगी तो विकास करने में आसानी होगी और सभी लोग समझेंगे कि हमारे दो बच्चे हैं या एक बच्चे हैं। या तो एक नारा आया था बहुत पहले कि लोग कहते थे कि हम दो और हमारे दो, लेकिन यहाँ पे अगर बिहार की बात की जाए तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि हम दो हमारे दो का फॉर्मूला तो मानते हैं, लेकिन।